हाई गईज में नामे कलपिशकर्ग और अपने इस वीडियो में आप सभी का मैं वैलकम करता हूँ दोस्तों कहा जाता है कि कौन कहता है कि आस्मान में छेद नहीं हो सकता एक बार तबियत के पत्थर उचाल के तो देखो जी हाँ अगर आप किसी चीज को मन में सोच लेते हैं और उसका अगर आपके दिमाग में जुनून सवार हो जाए तो फिर लक्ष चाहे कितना भी बड़ा हो उसे हासिल करना बिलकुल ही आसान हो जाता है और इस बात को साबित कर लिया है आज द्वारीका के रहने वाले परबत कुमार ने तो परबत कुमार गुजराद द्वारीका से चलते हुए सिर्फ नौ दिनों में मुंबई पहुँच गए हैं और इस तरह का determination हो तो हमारे युवाओ को उस लक्स की प्राप्ती करने से दुनिया की कोई ताकत नहीं रो सकती उन्हें कोई रोक नहीं सकता इस तरह की बातें इंस्ट्राग्राम पर अक्षे कुमार ने शेयर की है तो आईए सबसे पहले तो मैं आपको परबत कुमार से मिला देता हूँ जहां पर अक्षे कुमार उनसे पूछ रहे हैं कि आप क्यों आए हैं और वो उनकी डिटेल वहाँ पर बता रहे हैं कि मैं ये बताना चाहता था कि मैं कितना फिट हूँ और मैं आपका बहुत बड़ा फैन हूँ तो मैं आपसे मिलने आया हूँ तो चलिए उस वीडियो की जलकिया मैं आपको दिखा देता हूँ नौशो किलोनितर हां बुजरात से नियां नौशो तोड़ी होता है दुएरिका है दुएरिका से अठारा दिन में तो दिन में कितना करविट पचा पंचा वान आज तो में रात में भी चला था ज्यूंकि आप संडे तक मिलना था आपको आपको मालन का संडे वे घर नहीं प कुछ खाया कुछ खाके जाना चलो बहुत अच्छी बात है इतना चलते हो लेकिन तो मुदर भी चल सकते हैं इधर तक क्यों आए भी आप से मिलना है और एक ठीक अभी इसके बाद मत करना इसा नहीं कभी नहीं क्या होता है हाई वाइवे वाइवे में ट्राफिक होता है इतन नव्यूवक जो है यकीनन यूट्यूब पर और सॉस्चल मीडिया पर वाइरल होने वाला है आप देखते रहना आप जहां भी जाओगे इसकी वीडियो आपको दिखाई देगी क्योंकि यहाँ पर अक्से कुमार से मिलना बड़ी बात नहीं है रोज लाखो फैन उनके पा पॉल्ड पेदल चलने का अनुबाव हमें भी हैं हम लोग भी पैदल अम्बा जी की यातरा किया करते हैं सिर्फ 117 किलोमिटर चलना दिन का 30-35 किलोमिटर चलने के बाद दुसरे दिन यह हालत होती है कि हमारे पैर काम नहीं करते हमारा जो सरीर है वो ज olmuş दे जाता है 800 k abord जे इस तरह से बात कर रहे हैं जैसे वो बांदरा से चलके उनके गर पहुँचे हो तो इस तरह का जो determination है उसे मैं भी सलाम करता हूँ और आप लोगों से निवदन करता हूँ कि इस तरह की जजबे वाले इंसान के वीडियो को आप सब तक पहुचाए ये कहानी सब तक पहुचनी चाहिए कि अगर दिल में अटूट विश्वास और जुनून हो तो दुनिया में कुछ भी पाना मुश्किल नहीं तो द्वारिका के परबत कुमार ने आज ये साबित कर लिया कि लक्ष चाहे कितना भी बड़ा हो अगर आपके दिल में जुनून है और कुछ पाने की इच् प्रागत आपको रोक नहीं सकती इस तरह की मौटिवेशन स्टोरी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बैल आइकन दबा दीजिए आज तक लिए इतना ही अगले वीडियो में फिर मिलेंगे तब तक के लिए जय हिंद जय भारत जय बारतियस आना झाल